हिमाचल प्रदेश में निजीवस ओपरेटर संग की बैठक के वीडियो कॉंफरेंस के माध्यम से प्रदेश अध्यक्ष राजेश पराशर की अध्यक्षता में संपन हुई बैठक में प्रदेश के सभी जिला की यूनियन ने भाग लिया और बैठक में ये तै किया गया कि जब तक सरकार निजीवस ओपरेटरों को बुला कर बातचीत नहीं करेगी तब तक प्रदेश में कोई भी बस नहीं चलेगी बैठक को संबोधित करते हुए प्रदेश अध्यक्ष राजीश पराशर ने कहा कि ऐसे हलात में हम बस से चलाने में असमर्थ हैं और हम ये नहीं कहते कि हम सोचल डिस्टेंसिंग को नहीं मानेंगे बिलकुल मानेंगे और डवली अच्चों के आदेश भी मानेंगे आपके आदेश भी मानेंगे परंतु सरकार हमें यह जरूर एक बैठक के माद्दम से ज भनिमत से ये परसाब पारित किया गया कि जब तक परदेश सरकार हमारे साथ एक बैठक करके ये घाटे को कैसे दूर किया जाए इस समस्या से कोई समधान नहीं निकाल पाती जब तक हम परदेश भार में एक जून के बाद बसे नहीं चलाएंगे सरकार हमारे साथ बैठके चर्चा जरूर करें और हमें ये जरूर समझाए कि हम जेव से डीजल डालके बसे चलाने में असमर्थ होंगे और ऐसे समय में पचास या साथ प्रतीसत अनुकाब से स्टेज कैरिज बसों को कैसे चलाए जाए बफिन तरह के पहलू है जिने सरकार एक बैठक का ऐयोजन करके उस पे चर्चा करके जब वो चर्चा ठीक निपर जाए उसके बाद ही हम बसे चलाने में के लिए त्यार हों कि हम एक जून से परदेश में निजी बस से नहीं चलाएंगे कांगडा से पंकच की रिपोर्ट